Welcome back to my YouTube channel Yoneekclasses. तो जैसा कि हमने अभी तक physical education में अपना जो syllabus है मोस्टली चीज़ें कवर कर ही ली हैं, ठीक है। तो अगर आपको ना पता हो तो आप Playlist चेक कर सकते हैं, उसमें चैप्टर्स जो हैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके आपको पार्ट में मिल जाएंगे, यानी कि एक पार्ट में बोर होने की ज़रूरत नहीं है। थोड़े थोड़े करके अलग अलग पार्ट्स में आपको क्या चैप्टर की explanation with hand written notes आपको मिलने वाले हैं। तो देर किस बात की, पढ़ना आपको है, ठीक है। प्रोवाइड मैं सबके लिए कर रही हूँ, पर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो उसे देख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से काम चलने वाला है। तो जो क्या कर रहे हैं, कंजूसी कर रहे हैं पढ़ने में, तो उनके मार्क्स भी तो कंजूसी करके ही मिलेंगे ना। तो खुद ही सोचो, मार्क्स ज़्यादा चाहिए या कंजूसी वाले मार्क्स चाहिए। तो I think आप सभी का जो टर्म 1 का जो रिजल्ट आया होगा उसके बाद आपके ऊपर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ा होगा। आपको अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं, अपनी इज्जत अपने परिवार में, अपने रिश्तेदारों में बढ़ानी है, तो पढ़ना स्टार्ट कर दो। तो देखो भाई, आज जो है आपका ये जो आपका चैप्टर 8 है I think, हाँ, तो ये जो है आपका sarir_kriya_vigyan एवं खेल चोटें, ठीक है। तो इसमें आपका खेल चोट और sarir_kriya_vigyan जो चैप्टर पहले अलग-अलग होता था वो दोनों ऐड कर दिए गए हैं। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पार्ट नंबर 2 है, जिसने इसका पार्ट नंबर 1 नहीं देखा है उन सबसे रिक्वेस्ट है कि पार्ट नंबर 1 आप सभी देख सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए हमारे सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं हम, और आपको पता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। और बहुत कुछ ऐसी वीडियोस मैंने पहले डाली थी प्री बोर्ड से पहले जो हेल्पफुल रही थी, स्टूडेंट्स ने कमेंट करके मुझे बताया था और वो कमेंट्स मैंने शेयर भी की थी। तो इसलिए I think आप सभी ध्यान से कवर करेंगे हर एक चीज़ को। तो देखिए, मांसपेशीय संस्थान पर व्यायाम के प्रभावों को लिखिए। तो ये जो क्वेश्चन है एक तरीके से मैं कह सकती हूँ CBSE का फेवरेट क्वेश्चन कहा जा सकता है प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को देखकर, ठीक है। जैसे कि मैं कितने सालों से तैयारी करवा रही हूँ physical education की, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे पता चल चुका है कि ये जो क्वेश्चन है आपका मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है जो पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो मांसपेशी संस्थान पर जो व्यायाम के प्रभाव हैं वो पूछे जाते हैं CBSE के द्वारा। तो देखिए, मांसपेशी जो संस्थान होती है उसमें व्यायाम के जो प्रभाव हैं ये आपको ये चार जो यहाँ पर दे रखे हैं वो अच्छे से कर लो। पहला जो प्रभाव है वो इसका ये है कि मांसपेशी अतिवृद्धि, यानी कि जो मांसपेशी होती है अगर हम लगातार व्यायाम करते हैं, लगातार व्यायाम का मतलब लगातार हम एक्सरसाइज करते हैं, तो हमारी जो मांसपेशियाँ होती हैं उनका जो आकार होता है उसमें क्या होती है, वृद्धि होती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। तो आपको क्या इसी तरीके से आपको ये लिखना है, इसी तरीके से फिर करके आपको क्या 2-3 लाइनों में इसे एक्सप्लेन करना है। यहाँ पर केवल एक लाइन है, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगी 3 या 2 लाइनों में अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करना, ठीक है।
नेक्स्ट देखो, कोशिका नलिकाओं का निर्माण, यानी कि परीक्षण, जो प्रशिक्षण होता है, जो ट्रेनिंग होती है, उसके कारण जो मांसपेशियाँ होती हैं उनमें जो अगर जो कोशिकाएं, यानी कि जो हमारे जो, जो सेल होते हैं बॉडी में, जो कोशिकाएं होती हैं, उन कोशिकाओं की नलिकाओं की जो संख्या होती है उसमें क्या होती है, वृद्धि हो जाती है, वो बढ़ जाती है, जिसके कारण जो मांसपेशियाँ उनका रंग कैसा होता है, उनका रंग गहरा लाल हो जाता है और ये हमारी बॉडी के लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर व्यायाम के प्रभाव हमें पॉजिटिव ही बताने होते हैं, ठीक है। तो व्यायाम कभी नकारात्मक प्रभाव तो डालता नहीं है, ठीक है। इसके साथ साथ आप बताएंगे कि अतिरिक्त वसा पर नियंत्रण। आपको पता है कि जो मांसपेशियां होती है हमारी, अगर हम डेली रूटीन में अपने नियमित रूप से अगर हम व्यायाम करते हैं तो हमारी जो अतिरिक्त वसा होती है, यानी कि कुछ परसेंट वसा हमें चाहिए होती है, जो हमने चैप्टर टू में अपना कवर किया था physical education में, क्योंकि हर एक जो हम बैलेंस डाइट उसी को कहेंगे, संतुलित जो आहार है हम उसी को कहेंगे जिसमें हमारा प्रोटीन वगैरह, खनिज तत्व हो गए, वसा हो गए, सारी चीज़ें इंक्लूड हों, ठीक है। यानी कि मैक्रो और माइक्रो दोनों जो तत्व हैं वो इंक्लूड हों, ठीक है। तो वसा जो है, फैट जो है बुरा नहीं होता है, पर फैट जब ज़्यादा हो जाता है तो वो बुरा हो जाता है, मोटापे के तौर पर हमें नजर आता है। तो जो अतिरिक्त वसा होती है उस पर नियंत्रण जो है हम पा सकते हैं। क्यों? क्योंकि नियमित व्यायाम करने की वजह से हमारे जो व्यायाम है वो क्या करता है, कैलोरीज घटाने में मदद करता है, ठीक है। और जो क्या करते हैं, वसा का जो जमाव होता है, किसके ऊपर जमाव होता है वसा का? वसा का जमाव हमारी मांसपेशियों के ऊपर होता है, जिसकी वजह से जो मांसपेशियां होती हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर पाती हैं। और जब हम लगातार व्यायाम करते हैं तो जो हमारी कैलोरीज होती है वो कम होती हैं हमारी बॉडी में, ठीक है। जितनी हमें आवश्यकता होती है अगर हम लगातार व्यायाम करते हैं तो जो कैलोरीज होती है वो कम होती है और जो बची हुई कैलोरीज होती है वो यूज़ की जाती है बॉडी के द्वारा। और जब वो कैलोरीज हमारी कम पड़ जाती हैं तो हमारी जो बॉडी होती है, जो मांसपेशी के ऊपर जो वसा जमी हुई है उस वसा का प्रयोग करती है एनर्जी के तौर पर, और इस तरीके से हमारी जो अतिरिक्त वसा होती है उस पर नियंत्रण पाया जा सकता है। तो एक तरीके से मैंने यहाँ पर आपको वेट लॉस के बारे में बता दिया, ठीक है। तो I think ये आपको पता होगा, ठीक है। अब थकान में देरी, थकान में देरी किस तरीके से, जैसे कि आपको पता होगा जो वसा होती है उसके द्वारा क्या होता है, अगर हम नियमित रूप से व्यायाम करते हैं तो हमारी जो बॉडी होती है वो थकती कम है। जैसे कि अगर मैंने हमेशा से एग्जांपल दिया, आप एक रेस करने स्टार्टिंग के दिन में जाते हैं, आपको जोश चढ़ गया कि नहीं मुझे भी रेस करनी है, सभी वॉक पे जाते हैं मैं भी जाऊँगा, ठीक है। तो आप जा रहे हैं, आपने एक घंटे लगातार जो है रेस की या फिर जॉगिंग की, ठीक है, वॉकिंग की, कुछ भी किया, ठीक है, तो आपके जो मसल्स है उसमें पेन होगा, पर आप लगातार उसी चीज़ को करते रहेंगे तो आपको लगेगा ये तो चुटकियों का काम है, ये तो ईजी चीज़ है, क्या इतना भी नहीं हो पाता। बाकी अगर मानो आपका फ्रेंड आपके साथ, आप लगातार एक महीने से वॉक कर रहे हैं और आपका फ्रेंड आपके साथ जाता है और वो जल्दी थक जाता है, तो आप कहेंगे क्या ये भी काम नहीं हो पा रहा है, ये तो कितना ईजी काम है वॉक करना। पर अगर आप सोच के देखिए फर्स्ट डे आपकी भी हालत उस जैसी ही रही होगी अगर आप कुछ नहीं करते हैं, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हैं तो, ठीक है।
तो जो थकान है उसमें देरी होती है। तो ये चीज़ें आप यहाँ पे बता सकते हैं। हमारा जो लैक्टिक एसिड होता है, क्यों होती है थकान? क्योंकि हमारी जो मांसपेशियाँ होती है उसमें हमारा लैक्टिक एसिड बन जाता है, किसकी कमी में? ऑक्सीजन की कमी में, ठीक है। तो अगर हम डेली जो, और उसकी वजह से हमारी उस एरिया में क्या होता है, दर्द होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो अगर हम लगातार व्यायाम करते हैं तो ये समस्याएं उत्पन्न नहीं होती हैं, तो थकान में कमी होगी, ठीक। ये हमने यहाँ पर अपना कंप्लीट कर लिया है, मांसपेशी संस्थान पर व्यायाम के क्या प्रभाव होंगे। तो कैसे भी क्वेश्चन पूछा जाए, खाली आपसे पूछ लिया जाए व्यायाम के क्या प्रभाव होंगे, तो आप जो है इनमें से कुछ ले लीजिए, कुछ आप जो है हृदय वाला जो मैंने आपको पढ़ाया था लास्ट क्वेश्चन था शायद आपकी लास्ट जो ये पार्ट वन है उस वीडियो का, तो उसके कुछ प्रभाव ले लीजिए। इस तरीके से आप जो है एक केवल व्यायाम के प्रभाव बना सकते हैं। पर अगर आपको स्पेशली कहा जाए कि हृदय पर व्यायाम के क्या प्रभाव हैं या फिर मांसपेशियों पर व्यायाम के क्या प्रभाव हैं, उनके आंसर अलग-अलग ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम सभी के सामने है। यहाँ पर हमसे पूछा गया फास्ट और स्लो पेशीय तंतु में अंतर क्या होता है। ये जो है मैं पहले भी आपको कवर करवा चुकी हूँ, पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर देख लीजिए, फास्ट यानी कि सफ़ेद जो हमारी श्वेत जो होती है, श्वेत भी कह सकते हैं, सफ़ेद भी कह सकते हैं, तो ये जो तंतु होता है, और इसके साथ साथ स्लो यानी कि लाल। तो यहाँ पर बताया गया है जो सफ़ेद होती है वो ऐसी तंतु जो कि गति क्रियाओं के लिए क्या होती है, उपयोगी होती है, गति क्रियाओं में यूज होती है सफ़ेद वाली हमारी फास्ट ट्विच जो तंतु होती है, ठीक है। पर जो लाल वाली होती है वो सहन शक्ति जो क्रियाएं होती है उसमें यूज होती हैं। तो ये एक पहला अंतर हो गया इन दोनों के बीच में। दूसरी बात, जो सफ़ेद ट्विच तंतु हैं हमारी, ऐसे तंतु जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी कार्य कर सकती हैं, ऊर्जा प्रदान कर सकती हैं। पर लाल वाली जो है हमारी यानी कि स्लो, लाल हमेशा स्लो है, तो इसलिए ऐसे तंतु जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में काम नहीं कर सकती हैं तो उनको कहा जाएगा, ठीक है, का, जो कार्य है नहीं कर सकती हैं वो होंगी, ठीक है, यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही काम कर सकती है, उसकी अनुपस्थिति में काम नहीं कर सकती है। तो ये डिफरेंस हमने देख लिया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है नियमित रूप से व्यायाम करने से मांसपेशियों पर पड़ने वाले प्रभावों की सूची बनाएं और किन्हीं चार का विस्तार से उनके बारे में बताना है हमें। अभी हमने जो फर्स्ट क्वेश्चन देखा था अपना, उसमें हमने देखा था कि सिंपल से क्वेश्चन पूछ रखा था कि मांसपेशियों पर व्यायाम के क्या प्रभाव होते हैं। अब यहाँ पर हमसे पूछ लिया कि नियमित रूप से अगर हम क्या कर रहे हैं, हम व्यायाम कर रहे हैं, तो उसमें मांसपेशियों पर पड़ने वाले जो व्यायाम है उनकी सूची बनानी है, क्या असर होगा, ठीक है। तो ये प्रभाव की सूची हमने यहाँ पर बना दी है सारी की सारी। अब किसी चार को हमें एक्सप्लेन करना है, तो जो भी चार आपको आती हैं प्रभाव मांसपेशियों पर पड़ने वाले, उनके बारे में आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, वही क्वेश्चन है, बस पहले आपको लिस्ट बना के बतानी पड़ेगी, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगर होगा तो ठीक है ना, तो हमारा जो हमारे खेल चोट वाला जो होगा वो मैं सेपरेट ही रखूँगी।
तो मुझे लग रहा है वीडियो काफ़ी छोटी होने वाली है, तो मैं इसलिए यहाँ पर खेल छोटे वा, खेल चोट वाला जो ये है यहाँ पर ही कवर करना स्टार्ट कर देती हूँ, ठीक है। तो देखो भाई, जो खेल चोट होती है आपको बेसिकली पता होगा कि खेल चोट क्या होती है। तो देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ खेल चोट क्या होती है। खेल चोटें खेलों में अभ्यास, प्रशिक्षण या स्पर्धा के दौरान खिलाड़ी को लगने वाली चोट को ही खेल चोट कहा जाता है। अब नॉर्मली अगर आप देखो चोट कैसे लगती है हमें, जब हम जो है अपना जो कुछ भी कर रहे हैं काम उसमें लग सकती है हमें। हम मान लीजिए कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं उसमें लग सकती है हमें, हम लड़ाई वगैरह करते हैं अपने भाई बहनों के साथ उसमें लग सकती है हमें चोट, ठीक है। तो ये जो चीज़ें होती हैं इसी को आप खेल में लेकर चलो, यानी कि खेल चोट क्या बनेगी, अभ्यास। खेल करते खेल यानी कि खेलते समय अगर हम अभ्यास कर रहे हैं, प्रशिक्षण ले रहे हैं, ट्रेनिंग ले रहे हैं, स्पर्धा कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके दौरान लड़ाई नहीं लिखेंगे, स्पर्धा लिखेंगे, ठीक है। लड़ाई में तो दुश्मनी वाली लड़ाई होती है, स्पर्धा मतलब अलग होता है, ठीक है। तो स्पर्धा के दौरान खिलाड़ियों को लगने वाली चोट ही हमारी खेल चोट कहलाती है, ठीक है। अब जो है यहाँ पर आपसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है CBSE का, यहाँ पर खेल चोटों के जो वर्गीकरण है वो पूछा जाता है। आपको ये टेबल अच्छे से आपको लर्न कर लेनी है, अच्छे से समझ लेनी है। तो इसकी जो वीडियो का लिंक होगा मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी, जिसमें मैंने ये बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करके समझाई हुई है। तो वही चीज़ यहाँ पर दोबारा I hope जो चीज़ें मैंने वहाँ पर एग्जाम्पल दी होंगी वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको बता पाऊँ। ये तो मुश्किल हो जाएगा क्योंकि मैंने ये जो है ये बहुत डीप में आपको पढ़ना पड़ेगा तभी याद रह पाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं जो हूँ आपको लिंक दे दूंगी। बाहरी चोट और आंतरिक चोट दो प्रकार की होती है हमारी खेल चोटें, और इस तरीके से जो बाहरी चोट होती है वो इस तरीके से वर्गीकृत होती है और जो आंतरिक चोट होती है वो इस तरीके से होती है। तो इसे आपको एक सेपरेट वीडियो में ही देखना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में आपको देने वाली हूँ, ठीक है। अब देखो आपका जो इम्पोर्टेंट जो आता है क्वेश्चन जो CBSE पूछती है कि खेल चोटों के क्या कारण होते हैं। तो जब भी ऐसी चीज़ें पूछी जाती हैं तो आप जो हैं एक डायग्राम बनाकर आप उन्हें बताएंगे और उसके बाद एक्सप्लेन करेंगे, ये भी कर सकते हैं या फिर आप केवल एक्सप्लेन कर सकते हैं, यानी कि खेल चोटों के कारण निम्नलिखित हैं, पहला कारण ये है, इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो देखो जो खेल चोटों के कारण होते हैं वो दो तरीके से जो हमारी खेल चोटें हैं वो लगती हैं, खेलते समय चोटें लगती है। पहला हमारा आंतरिक कारण होता है, दूसरा हमारा बाहरी कारण होता है। आंतरिक कारण में आपके क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी ये आपको ध्यान रखना है। आंतरिक कारण में आपका शरीर जो देखिए शरीर जो है शरीर शारीरिक क्षमता में कमी, यानी कि अगर आपकी जो शारीरिक क्षमता है अगर उसमें कमी किसी प्रकार की थकावट वगैरह हो जाती है, फिर भी आप लगातार खेल रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप ठीक नहीं है शारीरिक रूप से, फिर भी आप जो है प्रैक्टिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उस टाइम पर आपको चोट लग सकती है, ठीक है। ये हो गया आपका एक रीज़न।
अब देखिए, अपर्याप्त गरमाने व ठंडा करने की विधि, यानी कि अपर्याप्त अगर आपने गरमाया है या फिर आप जो कहते हैं ना कूल डाउन करना और वार्म अप करना। जब वार्म अप कब होता है, जब हम जो है जो भी चीज़ें अगर एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हैं तो उससे पहले हमें वार्म अप करना चाहिए, यानी कि नॉर्मली हमें थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करनी चाहिए। अगर मान के चलिए, मैं यहाँ पर सबसे बड़ा एग्जांपल यहाँ पर देती हूँ, आप सोकर उठते हैं और उसके बाद अगर मैं आपको कहूँ कि आप एक्सरसाइज कीजिए और वो भी एक्सरसाइज में मैं आपको बहुत हलासन वगैरह से दे देती हूँ, तो क्या आपकी बॉडी कर पाएगी? नहीं, आपकी बॉडी थकने की स्थिति में है, यानी कि अभी उसे रेस्ट की फॉर्म में है आपकी बॉडी। एकदम से उसे भयंकर वाला काम दिया जाए तो नहीं हो पाएगा ना, तो धीरे धीरे बॉडी को ऐसा नहीं फील होना चाहिए कि उसे एक हार्ड वर्क दे दिया गया। तो इसलिए सबसे पहले वार्म अप करने चाहिए, जिसमें हमें बहुत ही कम जो एक्सरसाइज होती हैं, यानी कि हाथ पैर वगैरह घुमाने, अपनी गर्दन वगैरह थोड़ी सी घुमानी, इस तरीके से होती है। तो ये चीज़ें करनी चाहिए जिससे हमारा क्या होता है, हमारी बॉडी को लगता है कि हाँ अब धीरे धीरे लेवल हम बढ़ा सकते हैं इसका। और इसी तरीके से जो एक्सरसाइज होती है वो कभी भी स्टॉप नहीं करनी चाहिए, एकदम से कूल डाउन करना चाहिए। कूल डाउन करते टाइम भी वही सारी एक्सरसाइज हमें जो हमने स्टार्टिंग में वार्म अप करते टाइम स्टार्ट की थी, वही कूल डाउन करते हुए स्टार्ट मतलब एंड करते हुए करनी चाहिए, जिससे हमारी बॉडी रिलैक्स फील भी रहेगी, ठीक है। यहाँ पर एक और एग्जांपल आपके खुद से ले सकती हूँ। अगर मानो एक बच्चा जो है फर्स्ट क्लास में है, उसे टू का टेबल जो है आता है, पर उसे ट्वेंटी का टेबल नहीं आता। अब जो है मैं उसे टू के बाद मैं फाइव सिक्स वगैरह किसी का ना सिखाऊँ, सीधे ट्वेंटी का सिखाना स्टार्ट करूँ, या फिर उसे रीडिंग नहीं आती है और मैं सीधे उसे क्या करूँ, एक बहुत बड़ा पैराग्राफ रीड करना स्टार्ट कर दूँ, उसे सी ओ डब्ल्यू काउ पढ़ना नहीं आता है और मैं उसे पूरा सेंटेंस पढ़ाऊँ तो नहीं हो पाएगा ना। इसी तरीके से आपको कूल डाउन और जो वार्म अप है वो करना पड़ेगा, अगर नहीं करोगे तो खेलते टाइम आपको चोटें लग सकती है, ठीक है। ज़्यादा ही एक्सप्लेन कर दिया मैंने। अब देखिए, मांसपेशीय का जो अत्यंत उपयोग अगर हम कर देते हैं, यानी कि हमारे मांसपेशियों में जितनी क्षमता होती है उससे भी ज़्यादा अगर हम प्रयोग कर देते हैं उनका, तो इसकी वजह से भी क्या हो सकता है, खेलते टाइम चोटें लग सकती हैं। अगला, मांसपेशियों का असंतुलन। अगर मांसपेशियों में असंतुलन है उस स्थिति में भी हम क्या कर रहे हैं, उस स्थिति में भी हमें महसूस हो चुका है कि हमारी बॉडी से काम नहीं हो रहा है, फिर भी हम क्या कर रहे हैं, लगातार एक्सरसाइज कर रहे हैं, चाहे कोई भी आपके ऊपर प्रेशर हो, खेल रहे हैं लगातार, तो आ, मतलब खिलाड़ियों के ऊपर प्रेशर होता है ना कि उनका तो जो जैसे आपके ऊपर प्रेशर है तभी तो आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो इसी तरीके से खिलाड़ियों को प्रेशर होता है कि उनका जो है अभी खेल जो टूर्नामेंट है वो आने वाला है, तो उन्हें करनी पड़ती है प्रैक्टिस, तो इस वजह से भी उन्हें चोटें लग सकती हैं। अब देखिए, व्यक्तिगत कारक भी हो सकते हैं। कुछ व्यक्तिगत कारक के अंदर आपके क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी। व्यक्ति व्यक्तिगत कारक के अंदर आपके ये आयु व लिंग आ सकता है, यानी कि अगर आपकी आयु जो है जो मतलब बच्चे से जो एक्सरसाइज करवानी चाहिए वो उसकी एज के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, बड़ों की जो है उसकी एज के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, ठीक है। इस तरीके से अगर हम ऐसे नहीं करेंगे, बड़ों वाले जो व्यायाम है, बड़ों वाले जो खेल हैं, वो हम अगर बच्चों से खिलाने स्टार्ट कर देंगे तो उन्हें चोट लगने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। लिंग, अगर पुरुष और स्त्री का देखा जाए तो पुरुष वाले जैसे स्ट्रेंथ वाली चीज़ें जो है पुरुष कर सकते हैं, स्त्रियों में इतनी आ, कहा जाता है कि स्ट्रेंथ नहीं होती है, फिर भी कर लेती हैं स्त्रियां। अगर मान लीजिए उसमें भी जो डिफरेंस किया जाता है खेलों में उसके अकॉर्डिंग जो है वो नहीं करते हैं तो उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, खेलों में चोट लग सकती है। पोषक तत्व, अगर हम पोषक तत्व सही प्रकार से नहीं लेते हैं अपने, ठीक है, न्यूट्रिशन जो है हम सही प्रकार से नहीं ले रहे हैं, अपना भोजन सही प्रकार से नहीं कर रहे हैं, बैलेंस डाइट फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो हमें क्या हो सकता है, हम अल्प पोषित हो सकते हैं, जिसकी वजह से हमें बीमारियां भी लग सकती हैं, साथ साथ में खेलते टाइम चोटें भी लग सकती हैं। थकान, थकान की स्थिति में अगर आपकी बॉडी ने जवाब दे दिया कि नहीं अब तो नहीं हो पाएगा, फिर भी आप ज़बरदस्ती कर रहे हैं तो आपको खेलते टाइम चोटें लग सकती हैं, इसकी संभावना बहुत बढ़ जाती है, ठीक है। आप देखिए आसन संबंधी विकृतियां हैं जो आपने पढ़ी थी, आसन संबंधी विकृति यानी कि चपटे पैर हैं, अगर आपके गोल कंधे हैं, इन स्थिति में भी आप क्या कर रही हैं, ज़बरदस्ती चपटे पैर होने के बाद भी ज़बरदस्ती आप रेस कर रही हैं, ठीक है, रेस वाला भी तो गेम होता है ना, अगर आप रेस कर रही हैं तो भी आपको क्या है, खेलते टाइम चोटें लगने की संभावना अधिक होती है, ठीक। अब देखिए बाहरी जो चोटें होती हैं आपकी, जस्ट अ सेकेंड, बाहरी जो चोटें होती हैं आपकी उसमें जो है दो तरीके से डिवाइड किया गया है। एक तो खराब विधि या फिर अपर्याप्त ज्ञान की वजह से चोट लगती है, या फिर आपके वातावरण का जो कारक है उसकी वजह से आपको चोट लगती है, ठीक। तो खराब विधि यानी कि अगर आपको सही प्रकार से जो खेल खेलना नहीं आता फिर भी आप खेल रहे हैं तो उसकी वजह से भी आपको चोट लग सकती है। और अपर्याप्त ज्ञान यानी कि आपको पूरा ज्ञान नहीं है, वही बात हो गया, रूल्स वगैरह नहीं पता है आपको, रूल्स के साथ साथ आपको ये नहीं पता कि गेम को कैसे खेला जा सकता है। तो इसके अंदर आपके कई पार्ट आते हैं जो यहाँ पर इन्होंने डिस्कस किया है हमसे, ये सारे के सारे। ऐसे कौशल हो गया, अगर आपके अंदर स्किल पावर नहीं है आपकी, फिर भी आप गेम खेल रहे हैं ज़बरदस्ती, या फिर आप किसी बच्चे से जो गेम है वो खिला रहे हैं उसको, पर उसे नहीं, उसके अंदर वो स्किल नहीं है, तो फिर जो है उसे चोट लग सकती है, ठीक है। नियमों का कम ज्ञान होना, अगर नियमों का ज्ञान नहीं है तो उसकी वजह से भी चोट लग सकती है। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल लूँगी, एक बार क्रिकेट में क्या हुआ था कि मेरे को नाम बिल्कुल याद नहीं आ रहा उनका क्या था, क्रिकेटर ही थे हमारे इंडिया की, बहुत ही पास का टाइम की बात है। तो उन्होंने क्या कर रखा था, उनके लंबे लंबे बाल जो रहते थे, I don't know उनका नाम क्या था, आप मुझे बता सकते हैं, मेरी भी नॉलेज बढ़ जाएगी अगर आप बताएंगे मुझे, अभी ध्यान नहीं आ रहा मुझे। तो उनके लंबे बाल थे और वो कभी भी हेलमेट नहीं पहनते थे, ठीक है। तो जो हेलमेट ना पहनने की वजह से उनके सिर पे क्या है बॉल लग गई और उसकी वजह से क्या है आई थिंक उनको जो है चोट लग गई थी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर रूल्स पता नहीं होंगे तो आप ये गलती कर सकते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से भी आपको चोट लग सकती है। अब देखिए सामाजिक जो वातावरण है उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, कई बार खेलों में चोटें लग सकती है। वातावरण की वजह से हो सकती है, आपके आसपास का वातावरण वो नहीं है खेलने का, फिर भी आप खेल रहे हैं। आउटडोर गेम्स जो हैं आप इनडोर गेम्स में बदल रहे हैं, यानी कि बाहर खेलने वाले जो खेल होते हैं वो आप घर के अंदर खेलते हैं तो आपको चोट लग सकती है। अब सुविधाएं हो गई और सुरक्षात्मक जो सामान का प्रयोग अगर नहीं करेंगे तो उसकी वजह से भी चोट लग सकती है। अब हम वातावरण जो कारक है उसके अंदर देखेंगे, जलवायु जो है उसकी वजह से सतह जो है यानी कि जो मैदान है हमारा उस प्रकार का नहीं है जिस प्रकार का होना चाहिए, समतल मैदान नहीं है तो उसकी वजह से भी चोट लग सकती है। ऊबड़ खाबड़ दौड़ते टाइम आप गिर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए सुरक्षित यंत्र का अगर हम प्रयोग नहीं करेंगे तो उसकी वजह से भी हो सकता है। अगर मान लीजिए जैसे मैंने कहा हेलमेट का प्रयोग नहीं करेंगे क्रिकेट खेलते टाइम तो बॉल लगने की वजह से हमारी डेथ भी हो सकती है यहाँ तक कि, ठीक है। अब देखिए चिकित्सा की जो सुविधाएं हैं अगर वो सही तौर पर नहीं होंगी तो उसकी वजह से भी हमें खतरनाक चोट लग सकती है, ठीक। तो ये सारे कारक थे जो हमने देख लिए, सारे के सारे कारण थे जो हमने देखे हैं खेल चोटों के। तो ये जो खेल चोटें हैं, आपको अगर बेसिकली अगर क्वेश्चन आता है खेल चोटों के क्या कारण हैं, दोनों मिक्स करके आप लिख सकते हैं, या फिर अगर आप ऐसे डिवाइड करके उन्हें दिखाएंगे और फिर आप उन्हें एक्सप्लेन करेंगे अपने वर्ड्स में कैसे एक्सप्लेन करना आपको पता होगा। आप लिखेंगे यहाँ पर जो खराब विधि, ठीक है, फिर उसे तीन चार लाइनों में ऐसे एक्सप्लेन करेंगे, तो इससे इफेक्ट जो है अच्छा पड़ता है। और आंसर लिखने की प्रैक्टिस अभी से करने स्टार्ट कर दो। तो आज जो है इस वीडियो में इतना ही करवाऊंगी, नेक्स्ट पार्ट जब आएगा जब मैं करवाऊंगी आपको नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे कि आपको पता होगा ये जो चैप्टर है दोनों दो चैप्टर ऐड किए गए हैं तो टाइम तो कंज्यूमिंग है ये चैप्टर्स, ठीक है। तो आई थिंक आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं वीडियोस जो है बनाती हूँ, अपना टाइम निकाल कर बनाती हूँ आप सभी के लिए, तो आप सभी से एक छोटी सी आशा होती है कि आप सभी उस काम को अप्रिशिएट तो करें, ठीक है। अगर चाहे अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है, आई थिंक अगर आप लास्ट तक आ चुके हैं तो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो, ना तो आप स्टार्टिंग में ही बैक कर देते। तो अगर लास्ट तक आ चुके हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट करके बता सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, Yoneekclasses के नाम से हम, और इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर सकते हो, वो भी हमारी Yoneekclasses के नाम से है। Thank you for watching this video.